नमस्कार, आज हम एक छोटी सी एक्टिविटी से कैसे ग्राफ पर बिल्दूओं को प्लाट किया जा सकता है, यह से किने जैसा कि इस ग्राफ में आप देख पा रहे हैं, हमने X अक्ष और Y अक्ष यहां पर बना के रखा है और साथ की साथ ग्राफ की लाइने भी इस पर आपको दिखाए दे रहे हैं, तो हमने एक छोटे ग्राफ को थोड़ा बड़ा करके यहां पर दिखाया है, अब हम कुछ बिंदूओं को इस ग्राफ पर प्लाट करके देखेंगे सबसे पहले मेरे पास एक बिंदू है पांच तीन जैसा कि हम जानते हैं, यह है एक्स अक्ष पर और यह है वाई अक्ष पर निरूपित होगा, तो पांच कोमा तीन तो एक्स अक्ष पर यदि प्लस पांच है, तो हम दाहिनी तरफ जाएंगे, पांच और वाई अक्ष पर है तीन, तो क्योंकि यह पॉजिटिव है, तो इसलिए उपर की तरफ जाएंगे, एक, दो, तीन यदि आप ध्यान से देखेंगे, तो यह तीन इसकोम बढ़ाएं इधर, और यह पांच इसकोम बढ़ाएं इधर, तो यह दोनों इस जगा आकर एक दूसरे से मिलते हैं, जैसा कि आप यहाँ बनी रिखाउंट से भी देख सकते हैं, तो यह तीन इधर से और पांच इधर स इसे प्रकार से अगला हमारे पास बिन्दू है, माईनस 4, 2. माईनस 4 के लिए हम X अक्ष पर बाइं दिषा में जाएंगे, यह है बिन्दू माईनस 4, और 2 के लिए हम उपर जाएंगे, 1, 2, और यदि हम दुबारा देखें, तो यह है 2 इस तरफ, और माईनस 4 यहाँ, तो इसे हम एक पिंग की मदद से प्लॉट कर देते हैं यह हमारे पास बिंदु में यह है minus 42 इस प्रकार से हम पिंग की मदद से इस ग्राफ पर अलग अलग बिंदुओं को नीरुपित कर सकते हैं और बचचे खेलकी में ग्राफ सीक्षक सकते हैं